Hi everyone, welcome back to GEEKS IDEA. जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि जे एंड के की जो हिस्ट्री और जनरल नॉलेज है, जो दूसरे फैक्ट्स है, वो वेरी इंपॉर्टेंट है for every examination J J K S S B is conducting. Almost हर किसी पेपर में जो specific knowledge of J and K है उसके ट्वेंटी मार्क्स है। तो उसके लिए एक बुक है ZAHOOR AHMAD MIR, very important book है, ये वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी है इसमें। तो इसको हम रिवाइज़ करेंगे फास्ट बेसिस पे। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। आज इसका यूनिट फर्स्ट हम पढ़ते हैं। यूनिट फर्स्ट क्या है? Jammu and Kashmir an overview. इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें हम ये पढ़ेंगे कि ये पहले स्टेट हुआ करती थी, अब इसको यूटी बनाया गया। आप सब लोगों को पता है जो बिल लाई गई थी लोकसभा में बाय अमित शाह, अमित शाह ने बिल लाई थी जे एंड के का जो ये बाइफर्केशन किया गया, दो यूटीज़ बनाया गया, उसके लिए बिल लाई गई थी जिसमें 370 आर्टिकल हटाया गया था। तो वो 5 अगस्त 2019 को इंट्रोड्यूस की गई थी लोकसभा में, उसी दिन पास भी की गई। फिर दूसरे दिन राज्यसभा में वो पास की गई 6 अगस्त 2019 को। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। प्रेसिडेंट ने उस पर साइन कब किया, यानी कि प्रेसिडेंट की मंजूरी कब हो गई बिल पे, तब जाके वो एक्ट बन जाता है। 9 अगस्त 2019 को प्रेसिडेंट ने उस पर साइन कर दिया। तो यही हम आज पढ़ेंगे। तो फिर इस सब का मकसद क्या था? 370 हटा देना और जे एंड के को दो यूनियन टेरिटरीज में बाइफर्केट कर देना। ये सब कब हो गया? ये विद इफेक्ट हो गया फ्रॉम थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019। यही यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया है। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019 को UT of J and K बनाई गई और लद्दाख भी। फिर इसका नया एरिया क्या बन गया? 42241 स्क्वायर किलोमीटर। यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखने हैं, सारा कुछ हमें नहीं पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट है वही याद रखना है। तो नया एरिया कितना आ गया? 42241 स्क्वायर किलोमीटर, जो कि जे एंड के का एरिया है। ये इसका मैप है। यूटी ऑफ लद्दाख ये बन गई और UT of J and K, इसमें वो भी कवर किया है जो कि पीओके वाला एरिया है वो भी इसमें इंट्रोड्यूस है। UT of J and K ये है। तो अगर इसके लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड देखे जाएंगे, हम सब लोगों को पता है ये ग्लोब है। ग्लोब में जो लैटिट्यूड्स ऐसे होते हैं तो और लॉन्गिट्यूड्स ऐसे होते हैं। तो अगर ये ग्लोब है, ये इक्वेटर है, इक्वेटर इसको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में कन्वर्ट करता है। और अगर ये लॉन्गिट्यूड लिया जाए, ये इसको ईस्टर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में ये करता है, कन्वर्ट करता है। तो यही इसके लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड है। तो अगर हम इंडिया देखेंगे ग्लोब में तो वो कहाँ पे पड़ता है? वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है और ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है, यानी कि वो इस वाले पार्ट में आएगा, नॉर्थ ईस्ट वाले हेमिस्फीयर में आएगा। तो वही इसके जे एंड के के क्या लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड है? अपर वाला है 37 डिग्री 5 मिनट नॉर्थ और नीचे वाला है 32 डिग्री 15 मिनट नॉर्थ, यानी कि पूरा का पूरा जे एंड के किस में आता है? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में।
जब लॉन्गिट्यूड देखे जाएँगे, देखा जाएगा तो 72 डिग्री 35 मिनट ईस्ट से लेके 83 डिग्री 20 मिनट ईस्ट, यानी कि पूरा का पूरा जे एंड के किसमें आता है? ईस्टर्न हेमिस्फीयर में। तो अब आपको बताना है टोटल इस टाइम इंडिया में कितनी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज है। अ, पहले थे <clears throat> 7 और अगर फिर जे एंड के और, अ, लद्दाख थी वो बन जाते नौ, 9 यूनियन टेरिटरीज, लेकिन इस टाइम 8 ही यूनियन टेरिटरीज है क्योंकि 2 यूनियन टेरिटरीज जो अलग थी उनको कंबाइन किया गया। वो कौन सी यूनियन टेरिटरीज थी वो इंपॉर्टेंट है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दें। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैंने अभी तक आपको एरिया और लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड बताया, कब आ गई, ये सारा फैक्ट यहाँ पे बॉक्स में बताया गया है। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेमोग्राफी से रिलेटेड पॉइंट्स है। हाईएस्ट डेंसिटी पॉपुलेट कौन है? गांदरबल। और लीस्ट डेंसिटी पॉपुलेशन कौन है? डोडा। ये क्यों है ये मैं यहाँ पे बता देता हूँ। बिगेस्ट क्योंकि डिस्ट्रिक्ट डोडा है और स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट गांदरबल है। ये क्या मतलब है? इसका कहने का मतलब ये है, हम सबको पता है डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन किसके बराबर होगी? Density is equal to mass divided by volume, कि साइंस या फिजिक्स में हम पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी है। तो पॉपुलेशन डेंसिटी किसके बराबर होगी? किसी एरिया की पॉपुलेशन कितनी है divided by area. That means population ऊपर न्यूमरेटर में है, एरिया नीचे डिनोमिनेटर में है। जब डिनोमिनेटर बड़ा होगा दैट मीन्स ये डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी का वैल्यू क्या होगा? कम। फॉर एग्जाम्पल 2/4, ये इसका मतलब है 1/2, 1/2 का मतलब 0.5। अगर 2/8 लिया जाएगा यानी कि हमने डिनोमिनेटर को बढ़ा दिया तो ये बन जाएगा 1/4, 1/4 का मतलब है 0.25। तो यानी कि जितना डिनोमिनेटर बढ़ेगा उतना एरिया ये वाला वैल्यू यहाँ पे घटेगा। सो एरिया डोडा का बड़ा है दैट मीन्स ये वाला कम हो जाएगा, तो लीस्ट डेंसिटी। जब यहाँ पे आएगा कौन सा एरिया? गांदरबल का, गांदरबल का एरिया कम है तो यहाँ पे डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी, इसीलिए डोडा बड़ा है डेंसिटी कम है और गांदरबल छोटा है इसलिए इसकी डेंसिटी हाईएस्ट है। ये आपको मैंने मैथमेटिकली समझा ताकि आपको याद रहे। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे है? जम्मू में, और लीस्ट कहाँ पे है? किश्तवाड़ में है, वेरी इंपॉर्टेंट। और जम्मू में सबसे ज़्यादा क्या है? लिटरेसी रेट, और कम लिटरेसी रेट कहाँ पे है? रामबन में, very important. Highest sex ratio कहाँ पे है? कुलगाम एंड शो-, शोपियां, ऑलमोस्ट 955। District, uh, with least sex ratio कौन है? कुपवाड़ा। तो ये थे कुछ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब यहाँ पे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जब जे एंड के स्टेट हुआ करती थी विद लद्दाख तो यहाँ पे टोटल लोकसभा सीट्स कितनी हुआ करती थी? 6। अब जे एंड के यूनियन टेरिटरी में 5 है और लद्दाख में 1 है, टोटल बन गए फिर, फिर से 6, लेकिन जे एंड के में पूछा जाएगा तो सिर्फ 5। राज्यसभा की सीट्स कितनी टोटल आएंगी? 4, सिर्फ जे एंड के से, लद्दाख से कोई नहीं।
Nature of legislature unicameral, यहाँ पे पहले बाई कैमरल हुआ करता था, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली भी हुआ करती थी और काउंसिल भी हुआ करती थी। काउंसिल को हटा के अब सिर्फ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली रखा जाएगा, जो इससे कितने मेंबर हो इस टाइम है 83, यानी कि जो एम एल एज हुआ करते थे जिन पे जिनको हम वोट दिया करते थे वो कितने थे 83। तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में 83 मेंबर्स आया करते थे। लेकिन अब डिलिमिटेशन होगी जिस पे बात चल रही है, डिलिमिटेशन कमीशन भी बनाया गया, उसका हेड कौन है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अब कितने आएंगे आफ्टर डिलिमिटेशन, 90 मेंबर्स उठ के आएंगे। कुछ फर्स्ट इन जे एंड के, जे एंड के जब ये स्टेट हुआ करती थी तो पहला गवर्नर कौन है, डॉक्टर करण सिंह। पहला चीफ जस्टिस कंवर सेन, ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। First chairman of J K P S C Yadavnath Singh, ये ऑलमोस्ट ज़्यादातर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, अभी तक मुझे नहीं लगता इसमें पूछा गया है या पूछा गया मुझे नहीं पता, यादवनाथ सिंह। लेकिन ये अब हमें ऐसे भी ये वाले पोस्ट जो है गवर्नर, चीफ जस्टिस और chairman of U P S C, J K P S C, ये यूटी में भी सेम रहेंगे। अब हमें करंट देखना है कि इस टाइम पे कौन है। फर्स्ट एंड लास्ट सदर रियासत, आप सब लोगों को पता है जे एंड के में सबसे पहले क्या हुआ करता था, सदर रियासत यानी कि प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर। फिर उनका पोस्ट चेंज किया गया, सदर रियासत को बनाया गया गवर्नर और पीएम को बनाया गया सीएम। तो लास्ट सदर रियासत कौन था, डॉक्टर करण सिंह, और फर्स्ट भी यही हुआ करता था। फर्स्ट चीफ मिनिस्टर कौन था और लास्ट प्राइम मिनिस्टर कौन बन गए, जब लास्ट प्राइम मिनिस्टर बन गए फिर पोस्ट चेंज हो गए, फर्स्ट सीएम बन गया वो, तो वो था गुलाम मोहम्मद सादिक, जो कि रिसेंटली क्वेश्चन में पूछा गया था। ज्ञानपीठ अवार्ड पहले किसको दिया गया था, रहमा राही को। और first Sahitya Akademi award Kashmiri language में किसको दिया गया, Zinda Kaul. Very two important parts, Jnanpith and Sahitya Akademi award in Kashmiri language, Zinda Kaul, Rahma Rahi को ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया। First women chief minister Mehbooba Mufti, और फर्स्ट जब डिप्टी सीएम बनाया गया था वो बनाया गया Muzaffar Mohammad Afzal Beg. First power project Mohra 1905 में किस रिवर पे है, ये इंपॉर्टेंट है, बताइए। मुगल गवर्नर पहला कौन है, कासिम खान। कश्मीरी फीचर फिल्म मांझ रात, मांझ रात द जो जिस दिन दुल्हा दुल्हन के घर जाता है उससे पहले की रात उसको मांझ रात बोलते हैं कश्मीर में। First Afghan governor of Kashmir Abdullah Khan Ishaq. First Chinese traveller Hiuen Tsang, ये हम हिस्ट्री में पढ़ेंगे ह्यून टिसैंग किसके दौर में यहाँ पे आया था, very important point. First Sikh governor of Kashmir Diwan Moti Ram. First historian of Kashmir Kalhana सबको पता है। डोगरा किंग ऑफ कश्मीर गुलाब सिंह सबको पता है। I S topper from J and K Shah Faesal सबको पता है। Women I P S officer from Kashmir Rubaida Salam, शायद किसी को पता नहीं होगा Rubaida Salam. First speaker in legislative assembly very important Ghulam Rasool Renzu. अब हम पढ़ेंगे यूटी से रिलेटेड। फर्स्ट एलजी कौन था, गिरीश चंद्र मुर्मू। इस टाइम पे कौन है, माथुर साहब है।
तो आपको पहला भी याद रखना है और करंट भी याद रखना है। इस टाइम पे जो करंट एलजी है वो है सिन्हा, मनोज सिन्हा, और पहला कौन था? गिरीश चंद्र मुर्मू। माथुर है एल लद्दाख का। First chief justice of high court Geeta Mittal, और इस टाइम पे कौन है वो भी आपको याद रखना है। First IG of registration, registration वो कौन है? Doctor Pawan Kotwal. First chief secretary कौन बन गया? बी वी आर सुब्रमण्यम, ये भी चेंज हो गया, कौन है आप ये ज़रूर फाइंड कीजिएगा, सिर्फ गूगल में लिखना है ताकि आपका भी थोड़ा रिविजन हो जाए। फर्स्ट एडवोकेट जनरल कौन बन गया? डी सी रैना, इस टाइम पे कौन है वो भी लिखिए। फर्स्ट जज, पहले यहाँ का अपना कॉन्स्टिट्यूशन हुआ करता था तो हाई कोर्ट में उसी पे ओथ लिया जाता था। अब पहला जज कौन बन गया जे एंड के हाई कोर्ट में जिसने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पे ओथ लिया, वो बन गया राजनेश ओसवाल। कौन बन गया? Rajneesh Oswal, very important. Biggest smallest अभी हम पढ़ रहे थे, बिगेस्ट टाउन बन गया अनंतनाग, ये तो पहले से था। बिगेस्ट सिटी श्रीनगर है, बिगेस्ट विलेज अरनिया, पॉपुलेशन के हिसाब से बात कर रहे हैं। बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट एरिया के हिसाब से Doda. Biggest fresh water lake सबको पता है वुलर। बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन यानी कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे है? जम्मू है। सबसे ज़्यादा एरिया किसका है? डोडा का है। बिगेस्ट मॉस्क जामिया मस्जिद सबको पता है। बिगेस्ट टेंपल रघुनाथ मंदिर सबको पता है। गोल्फ ये याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है। बिगेस्ट गोल्फ कोर्स सबको पता है, royal spring golf course Srinagar. Biggest glacier very very important Kolahoi. Kolahoi किस रिवर का सोर्स है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हम रिवर्स में पढ़ेंगे, आपके लिए फिलहाल ये अभी क्वेश्चन है। बिगेस्ट कास्केट क्या है? अहरबल कुलगाम डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है ये। मेजर लैंग्वेजेस ये टोटली इंपॉर्टेंट नहीं है, ये पढ़ना ही नहीं है। अब है किसको क्या बोलते हैं, वेनिस ऑफ ईस्ट किसको बोलते हैं? श्रीनगर, ऑलमोस्ट सबको पता है। जम्मू हिल शिवालिक, ये तो पता होना चाहिए। Gateway of Jammu and Kashmir Kathua, Kathua से आगे इंडिया चले जाते हैं हम। स्विट्जरलैंड ऑफ एशिया कश्मीर, हर किसी को बोला जाता है, पता होगा almost. Meadows of flowers Gulmarg, Urdu में गुल फ्लावर को बोलते हैं तो गुल से, फ्लावर से Gulmarg. Nucleus of Kashmir Srinagar. Abode of fairies, fairies बोलते हैं परी को तो परी महल। होम ऑफ अमरी शोपियाँ, शोपियाँ के सेब आपको याद होंगे। मेडो ऑफ गोल्ड, गोल्ड को बोला बोला जाता है सोना तो सोना से Sonamarg. Rice bowl of Kashmir Kulgam. छोटा लंदन सोपोर, छोटा लंदन बस आपको याद रखना है, बाकी ऑलमोस्ट सबका आपको दिमाग में रहेगा ही। संगम, संगम मतलब यहाँ पे तीन दरिया मिल जाते हैं, वेशव, रेम्बियारा, जहलिम। जहलिम की ट्रिब्यूटरीज है ही, तो इनका संगम यहाँ पे हो जाता है तो इसलिए संगम बोला जाता है। सिर्फ आपको रिवर्स के याद नाम याद रखने हैं। सिटी ऑफ टेम्पल जम्मू सबको पता है, ये याद बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। लैंड ऑफ स्प्रिंग्स बडगाम, यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्प्रिंग्स है। विलेज ऑफ शेफर्ड, कश्मीरी में शेफर्ड को बोला जाता है पोहल, तो पोहल से Pahalgam. Apple bowl of Kashmir Shopian. Land of sapphire and saffron, तो आपको पता है किश्तवाड़ से बहुत सारे स्टोन्स निकलते हैं, सैफायर भी उनमें से है, तो इसको लैंड ऑफ सैफरन सैफरन भी बोला जाता है। सैफरन भी वहाँ से निकाला जाता है, लेकिन मशहूर ज़्यादा सैफरन कहाँ का है? पामपुर का। आनंद ऑफ कश्मीर पुलवामा, क्यों? यहाँ से सबसे ज़्यादा दूर निकलता है, very important. Paradise on earth Kashmir, छोटा कश्मीर भद्रवाह, जो कि इनको रिसेंटली बुरा लगा था कुछ लोगों को, इसको छोटा कश्मीर क्यों बोला जाता है। Lake par excellence Dal lake, very very important. Super gem of all Kashmiri lake Manasbal lake. तो इन सब का मुझे लगता है आपको कौन से दो चीज़ याद रखने होंगे, एक lake par excellence super gem of all Kashmiri lakes, Dal lake और मानसबल लेक। क्यों? ऑलमोस्ट बाकी सब तो पता ही होंगे। गोल्ड से सोना, गुल से फ्लावर, और छोटा लंदन सोपोर, बस ये याद रखना है। बाकी ऑलमोस्ट परी महल किसको पता नहीं होगा, बोर्ड ऑफ फेरीज, क्योंकि नाम से ही पता चलता है। Deepest lake Manasbal, oldest fort Bahu fort, बड़ा लेक कौन है? वुलर है, लेकिन डीपेस्ट मानसबल है। बस ये दो चीज़ें याद रखनी है। लॉन्गेस्ट टनल कौन है? चिनानी नाशरी टनल, जो कि 9.2 किलोमीटर है, इसका नाम रखा गया doctor Shyama Prasad Mukherjee tunnel. Oldest hydel power project कौन है? मोहरा 1905 में। सिर्फ आपको क्वेश्चन बताया गया किस रिवर पे है ये। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है लास्ट पे। पहला क्वेश्चन क्या है? Union territory of Jammu and Kashmir कब आ गई एग्जिस्टेंस में? थर्टी फर्स्ट अक्टूबर अभी हमने बोला। एरिया कितना बन गया? Four two two four one. और पहला एलजी कौन बन गया? गिरीश चंद्र मुर्मू। इस टाइम पे कौन है? मनोज सिन्हा। बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन है? डोडा है। स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन है? गांदरबल है। तो जो यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली बनेगी उसमें कितने आएंगे आफ्टर डिलिमिटेशन? 90 एम एल एज चुन के आएंगे। हाईएस्ट पॉपुलर डिस्ट्रिक्ट कौन है? जम्मू है। लीस्ट पॉपुलर डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ है, ये अभी हम पढ़ रहे थे। अब पता है सेंटर में जिस तरह काउंसिल कैबिनेट मिनिस्ट्री बनता है, इसी तरह जब यहाँ पे असेंबली बनेगी तो वहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनेंगे। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में कितने एम एल एज होंगे? तो ten percent of total M L As. Ten percent मतलब अगर नाइन्टी होंगे तो नाइन्टी का टेन परसेंट नाइन। Which act लाया गया जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट लाने के लिए? Jammu and Kashmir reorganisation act 2019, जिसे 370 हट गया, इसको बाइफर्केट किया गया, etcetera etcetera. Jammu and Kashmir became the eighth union territory of India. Eighth ही क्यों बन गई? क्योंकि दमन एंड दीव एंड दादरा नगर हवेली को एक ही बनाया गया। ये मैंने क्वेश्चन पूछा था। Which is the most literate city? Jammu है। लीस्ट लिटरेट है रामबन। यहाँ की टोटल पॉपुलेशन कितने हैं? One two two six seven zero one three. आपको सिर्फ ये याद रखना है एक करोड़ बाईस लाख, बाकी आपको फिर ऑप्शन से निकल जाएगा। एक करोड़ बाईस लाख याद रखना है। अगर कोई सिक्सटी सेवन थाउजेंड भी याद रखे तो उसकी मर्जी, मेरे हिसाब से एक करोड़ बाईस लाख याद रखना सफिशेंट है। After Reorganization Act of Jammu and Kashmir, Union of India now consist of 28 states and 8 union territories. यहाँ पे कितने, यहाँ से कितने एम पीज निकलेंगे? जे एंड के की बात कर रहा हूँ, पाँच एम पी। एम पी मतलब member of parliament Lok Sabha. Member of parliament Rajya Sabha कितने आएंगे? चार चुन के। यहाँ से एक आएगा लोकसभा में लद्दाख से चुन के, लेकिन राज्यसभा के लिए कोई लद्दाख से नहीं आएगा। तो पाँच साल की टर्म होगी हर किसी एमएलए को। Largest tunnel in union territory कौन है? Doctor Shyama Prasad Mukherjee tunnel, Chenani national tunnel 9.2 kilometre. इसी तरह जब यहाँ पे ये बन जाएगी लेजिस्लेटिव असेंबली, फिर वो किस किस पे कानून बना सकती है और किस पे नहीं। सब पे कानून बना सकती है except public order and police, जैसे कि दिल्ली में होता है, वहाँ पे भी लेजिस्लेटिव असेंबली है और वो पब्लिक ऑर्डर और पुलिस पे कानून नहीं बना सकते, वो सेंटर के अंडर है। ये इसी तरह यहाँ पे भी ऐसे ही रहेगा। तो ये हो गया हमारा यूनिट वन कंप्लीट। यूनिट टू इसमें दिया गया है करंट अफेयर्स, लेकिन ये पुराने हैं, पुरानों से हमें कोई मतलब नहीं है, हम रिसेंटली करंट अफेयर करेंगे। इसका यूनिट थर्ड है history of Jammu and Kashmir. तो history of Jammu and Kashmir हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। Thank you.